स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। सबसे पहले देखते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, Samagra Shiksha Yojana स्कूली शिक्षा के लिए एक एकीकृत योजना है जो प्री स्कूल से लेकर कक्षा बारह तक के संपूर्ण दायरे को शामिल करती है। दूसरा कथन है, इसमें सर्व शिक्षा अभियान, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान और शिक्षक प्राधिकरण की तीन योजनाओं को शामिल किया गया है। तीसरा कथन है, यह वर्ष 2018 में शिक्षा मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? विकल्प ए केवल एक और दो, विकल्प बी केवल तीन, विकल्प सी केवल एक या विकल्प डी एक, दो और तीन। तो इसका सही उत्तर है विकल्प ए। Samagra Shiksha Yojana स्कूली शिक्षा के लिए एक एकीकृत योजना है जो प्री स्कूल से लेकर कक्षा बारहवीं तक के सभी पहलुओं को शामिल करती है। अतः कथन एक सही है। इसमें सर्व शिक्षा अभियान, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान और शिक्षक प्रशिक्षण की तीन योजनाएं शामिल हैं। अतः कथन दो सही है। यह वर्ष 2018 में शिक्षा मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक केंद्र प्रायोजित योजना है। इसमें केंद्र और अधिकांश राज्यों के बीच वित्त पोषण में साठ संबंधे चालीस का विभाजन शामिल है। अतः कथन तीन सही नहीं है। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न के साथ। भारत TB Report 2024 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, वर्ष 2023 में टीबी की अनुमानित घटना वर्ष 2022 के अनुमान की तुलना में थोड़ी कम हो गई। दूसरा कथन है, भारत वर्ष 2023 तक इस संक्रमण से पीड़ित पंचानवे प्रतिशत रोगियों का उपचार शुरू करने का लक्ष्य हासिल कर लिया है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही उत्तर है विकल्प बी। आइए देखते हैं TB Report 2024 के बारे में। वर्ष 2023 में टीबी के अनुमानित मामले पिछले वर्ष के 27.4 लाख के अनुमान से थोड़ा बढ़कर 27.8 लाख हो गए। अतः कथन एक सही नहीं है। भारत ने वर्ष 2023 तक संक्रमण से पीड़ित पंचानवे प्रतिशत रोगियों का उपचार शुरू करने का लक्ष्य हासिल कर लिया है। अतः कथन दो सही है। वर्ष 2023 में दर्ज मामलों और मृत्यु की संख्या देश द्वारा निर्धारित लक्ष्यों से कम रही। अगला प्रश्न है, जैन धर्म के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, जैन धर्म छठी शताब्दी ईसा पूर्व में प्रमुखता में आया जब भगवान महावीर ने इस धर्म का प्रचार किया। दूसरा कथन है, इसमें कुल 24 महान तीर्थंकर हुए जिनमें से प्रथम भगवान महावीर थे। तीसरा कथन है, जैन शब्द जिन या जैना से लिया गया है जिसका अर्थ है विजेता। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी सभी तीन या विकल्प डी कोई भी नहीं। तो इसका सही उत्तर है विकल्प बी। जैन धर्म छठी शताब्दी ईसा पूर्व में प्रमुखता में आया जब भगवान महावीर ने धर्म का प्रचार किया। अतः कथन एक सही है। इस धर्म में कुल 24 महान तीर्थंकर हुए जिनमें से अंतिम भगवान महावीर थे। अतः कथन दो सही नहीं है।
जैन शब्द जिन या जैना से लिया गया है, जिसका अर्थ है विजेता, अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, एक्ट ईस्ट पॉलिसी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, भारत के प्रधानमंत्री ने एक्ट ईस्ट पॉलिसी यानी फोर सी के चार स्तंभों अर्थात सांस्कृतिक आदान प्रदान, वाणिज्यिक संबंध, कनेक्टिविटी संवर्धन और क्षमता निर्माण पर जोर दिया। दूसरा कथन है, एक्ट ईस्ट पॉलिसी आसियान देशों के साथ जुड़ाव, आर्थिक एकीकरण, पूर्वी एशियाई देशों के साथ साझेदारी और संवर्धित सुरक्षा सहयोग पर जोर देती है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी न तो एक ना ही दो। तो इसका सही उत्तर है विकल्प सी। एक्ट ईस्ट पॉलिसी की जहां तक बात है तो यह विभिन्न स्तरों पर विस्तृत एशिया प्रशांत क्षेत्र के साथ आर्थिक, सामरिक और सांस्कृतिक संबंधों को बढ़ावा देने की एक कूटनीतिक पहल है। भारत के प्रधानमंत्री ने एक्ट ईस्ट पॉलिसी के चार स्तंभों अर्थात सांस्कृतिक आदान प्रदान, वाणिज्यिक संबंध, कनेक्टिविटी संवर्धन और क्षमता निर्माण पर जोर दिया। अतः कथन एक सही है। एक्ट ईस्ट पॉलिसी आसियान देशों के साथ जुड़ाव, आर्थिक एकीकरण, पूर्वी एशियाई देशों के साथ साझेदारी और संवर्धित सुरक्षा सहयोग बढ़ाने पर जोर देती है। अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम यानी UAPA उन्नीस सौ सड़सठ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, इसे पहली बार वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में अलगाववादी आंदोलनों और राष्ट्र विरोधी गतिविधियों से निपटने के उद्देश्य से लागू किया गया था। दूसरा कथन है, UAPA आतंकवादी गतिविधियों के लिए अधिकतम सजा के रूप में मृत्युदंड के बजाय आजीवन कारावास का प्रावधान करता है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही नहीं है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी सभी तीनों, या विकल्प डी कोई भी नहीं। तो इसका सही उत्तर है विकल्प ए, गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम UAPA उन्नीस सौ सड़सठ की जहां तक बात है तो इसे पहली बार वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में अलगाववादी आंदोलनों और राष्ट्र विरोधी गतिविधियों से निपटने के लिए लागू किया गया था। अतः कथन एक सही है। UAPA में आतंकवादी कृत्यों के लिए उच्चतम दंड के रूप में मृत्युदंड और आजीवन कारावास का प्रावधान है। अतः कथन दो सही नहीं है। यह राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी एनआईए को पूरे देश में UAPA के तहत मामलों की जांच और मुकदमा चलाने का अधिकार देता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के राष्ट्रीय टीबी उन्मूलन कार्यक्रम का उद्देश्य वर्ष 2025 तक टीबी महामारी को समाप्त करना है। दूसरा कथन है, क्षय रोग के उपचार के लिए दो टीके वैक्सीन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यानी वीपीएम 1002 और माइकोबैक्टीरियम इंडिकस प्राणी यानी एमआईपी विकसित किए गए हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही उत्तर है विकल्प डी। भारत के राष्ट्रीय टीबी उन्मूलन कार्यक्रम का उद्देश्य वर्ष 2030 के सतत विकास लक्ष्यों यानी एसडीजी से पांच वर्ष पूर्व वर्ष 2025 तक देश से टीबी महामारी को समाप्त करना है। अतः कथन एक सही, अतः कथन एक सही है।
क्षय रोग के उपचार के लिए दो टीके वैक्सीन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यानी वीपीएम 1002 और माइकोबैक्टीरियम इंडिकस प्राणी यानी एमआईपी विकसित किए गए हैं, अतः कथन दो भी सही है। एमपॉक्स से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, यह मंकी पॉक्स के साथ होने वाला जीवाणु जनित रोग है। दूसरा कथन है, मनुष्यों में इसकी पहचान मूलतः 1970 में कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य में हुई थी। तीसरा कथन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने चार अलग अलग मौकों पर एमपॉक्स को अंतर्राष्ट्रीय चिंता का विषय बना सार्वजनिक स्वास्थ्य आपातकाल घोषित किया है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी सभी तीन या विकल्प डी कोई भी नहीं। तो इसका सही उत्तर है विकल्प ए। एमपॉक्स एक वायरल बीमारी है जो मंकी पॉक्स वायरस के कारण होती है। इसके दो अलग अलग प्रकार हैं, क्लेड वन और क्लेड थ्री। अतः कथन एक सही है। मनुष्यों में इसकी पहचान मूलतः 1970 में कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य में हुई थी। अतः कथन दो सही है। एमपॉक्स त्वचा से त्वचा, मुंह से मुंह या मुंह से त्वचा के संपर्क जैसे निकट संपर्क के माध्यम से फैलता है। साथ ही आमने सामने संपर्क से भी यह फैलता है। WHO ने एमपॉक्स को दो बार अंतर्राष्ट्रीय चिंता का सार्वजनिक स्वास्थ्य आपातकाल घोषित किया, पहली बार मई 2022 में और दूसरी बार अगस्त 2024 में। अतः कथन तीन सही नहीं है। भारत में पहला एमपॉक्स मामला वर्ष 2022 में सामने आया। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड वन्य पारिस्थितिकी से संबंधित मामलों में सर्वोच्च निकाय के रूप में कार्य करता है। दूसरा कथन है, इसकी अध्यक्षता राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही उत्तर है विकल्प ए। हाल ही में राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड ने गोवा के मोलेम अभयारण्य और कच्छ के फ्लेमिंगो सिटी को प्रभावित करने वाली दो विवादास्पद परियोजनाओं की समीक्षा की। हालांकि बोर्ड ने अभी तक अपने निर्णय को सार्वजनिक नहीं किया है। अब आइए जानते हैं राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड यानी एनबीडब्ल्यूएल के बारे में। तो वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत वर्ष 2003 में राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड का गठन किया गया था। राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड वन्य पारिस्थितिकी से संबंधित मामलों में सर्वोच्च निकाय के रूप में कार्य करता है, अतः कथन एक सही है। यह निकाय वन्य जीवन से जुड़े मामलों तथा राष्ट्रीय उद्यानों और अभयारण्यों के आसपास निर्माण या अन्य परियोजनाओं की समीक्षा करता है। राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड की अध्यक्षता प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है, अतः कथन दो सही नहीं है। अगला प्रश्न है, युद्ध अभ्यास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, इसकी शुरुआत वर्ष 2004 में हुई थी। दूसरा कथन है, यह हर वर्ष भारत और अमेरिका के बीच बारी बारी से आयोजित किया जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो।
इसका सही उत्तर है विकल्प सी। हाल ही में भारत अमेरिका के बीच युद्ध अभ्यास 2024 की शुरुआत हुई। यह युद्ध अभ्यास राजस्थान के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में शुरू हुआ। बता दें कि यह एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। आइए जानते हैं युद्ध अभ्यास के बारे में। इसकी शुरुआत वर्ष 2004 में हुई थी, अतः कथन एक सही है। यह हर वर्ष भारत और अमेरिका के बीच बारी बारी से आयोजित किया जाता है, अतः कथन दो भी सही है। साथ ही इस अभ्यास के 19 संस्करण सफलतापूर्वक हो चुके हैं। भारत और अमेरिका के बीच होने वाले कुछ अन्य संयुक्त अभ्यास वज्र प्रहार जो थल सेना का है, युद्ध अभ्यास जो थल सेना से संबंधित है, कोप इंडिया जो वायुसेना से संबंधित है, रेड फ्लैग अमेरिका का बहुपक्षीय वायु अभ्यास है और मालाबार अभ्यास जो भारत, अमेरिका और जापान के बीच त्रिपक्षीय अभ्यास है। अगला प्रश्न है, SEMICON India 2024 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, यह कार्यक्रम भारत की मेक इन इंडिया और डिजिटल इंडिया पहलों के तहत शुरू किया गया है। दूसरा कथन है, इस पहल का उद्देश्य भारत को सेमीकंडक्टर और इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादन में आत्मनिर्भर बनाना है। उपयुक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। इसका सही उत्तर है विकल्प डी। हाल ही में पीएम मोदी ने ग्रेटर नोएडा में तीन दिवसीय कार्यक्रम SEMICON India 2024 का उद्घाटन किया। तो आइए जानते हैं SEMICON India 2024 के बारे में। यह भारत सरकार की एक महत्वपूर्ण पहल है जिसका उद्देश्य भारत को सेमीकंडक्टर और इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादन में आत्मनिर्भर बनाना है। अतः कथन एक सही है। गौरतलब है कि यह कार्यक्रम भारत की मेक इन इंडिया और डिजिटल इंडिया पहलों के तहत शुरू किया गया है। अतः कथन दो सही है। यह कार्यक्रम देश की विदेशी निर्भरता कम करने में सहायता करेगा। इस कार्यक्रम के अंतर्गत सेमीकंडक्टर तकनीक के क्षेत्र में शोध एवं विकास को प्रोत्साहित किया जाएगा। बता दें कि सरकार अनुसंधान सुविधाओं और सेमीकंडक्टर डिजाइन इकोसिस्टम को स्थापित करने में निवेश कर रही है। भारत इस आयोजन के माध्यम से वैश्विक सेमीकंडक्टर कंपनियों और निवेशकों को भारत में निवेश करने के लिए आमंत्रित कर रहा है। अगला प्रश्न है, दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्र संघ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, आसियान क्षेत्रीय मंच यानी एआरएफ आसियान समझौतों और निर्णयों के कार्यान्वयन की देखरेख करता है। दूसरा कथन है, आसियान समन्वय परिषद यानी एसीसी आसियान सदस्य देशों और उनके सहोदरों के बीच राजनीतिक एवं सुरक्षा मुद्दों पर बातचीत व सहयोग के लिए एक मंच है। तीसरा कथन है, मैत्री एवं सहयोग की संधि यानी टीएसी 1976 ने आसियान के सदस्य देशों के बीच शांतिपूर्ण संबंधों और सहयोग के लिए एक रूपरेखा स्थापित की। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी सभी तीन या विकल्प डी कोई भी नहीं। तो इसका सही उत्तर है विकल्प ए, आसियान समन्वय परिषद यानी एसीसी आसियान समझौतों और निर्णयों के कार्यान्वयन की देखरेख करता है। अतः कथन एक सही नहीं है। आसियान क्षेत्रीय मंच यानी एआरएफ आसियान सदस्य देशों और उनके भागीदारों के बीच राजनीतिक एवं सुरक्षा मुद्दों पर बातचीत और सहयोग के लिए एक मंच है। अतः कथन दो सही नहीं है।
मैत्री एवं सहयोग संधि यानी टीएसी 1976 ने सदस्य देशों के बीच शांतिपूर्ण संबंधों और सहयोग के लिए एक रूपरेखा स्थापित की, अतः कथन तीन सही है। तो आइए अंत में नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। हाल ही में समाचारों में रहा Project Replan निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? विकल्प ए, पारंपरिक कृषि पद्धतियों को पुनर्जीवित करना। विकल्प बी, क्षीण वन भूमि का पुनर्जनन। विकल्प सी, प्लास्टिक अपशिष्ट को उपयोगी उत्पादों में पुनर्चक्रित करना। या विकल्प डी, विस्थापित समुदायों का पुनर्वास। तो प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।